Cross Cultural Psychology applications, health policies and research findings. Researchers जो हैं मुख्तलिफ इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड से उन्होंने इस चीज़ के ऊपर फोकस किया है कि हेल्थ पॉलिसीज़ जो हैं वो हेल्थ आउटकम्स को किस तरह से इम्पैक्ट करती हैं। हेल्थ पॉलिसी वो होती है जो किसी मुल्क, किसी सोसाइटी में पाई जाए। मसलन क्या फ्री हेल्थ केयर है, क्या बूढ़ों को फ्री है, क्या हेल्थ इंश्योरेंस ज़रूरी है, क्या दवाइयाँ भी फ्री हैं, क्या टेस्ट भी फ्री हैं, क्या कुछ इदारे मेडिकल फ्री दे रहे हैं और जो किसी इदारे में काम नहीं करता उसको वो सहूलत मुयस्सर नहीं है। तो इससे हेल्थ आउटकम्स जो हैं वो डिटरमिन होते हैं कि कितने लोग हेल्दी हैं और कितने लोग बीमार हैं। फिर एक्सेस टू सर्विसेज भी ज़ाहिर है पॉलिसीज से डिफाइन होती है। फिर किसी सोसाइटी में जो मुख्तलिफ क्लास ग्रुप हैं, मुख्तलिफ रेशल डिसएडवांटेज ग्रुप हैं, उनकी क्या हालात हैं। हमारे स्टूडेंट काम कर रहे थे ट्रांसजेंडर कम्युनिटी पे, तो उसमें भी एक ये बात आई कि अगर वो हॉस्पिटल आएँ तो उनको डॉक्टर जो हैं उनसे थोड़ा सा, या नर्स जो हैं उनकी, उनको मेडिकल केयर प्रोवाइड करते हुए, उनकी बॉडी को टच करते हुए, उनको एग्जामिन करते हुए उनका तासुर इतना अच्छा नहीं होता। और कई दफ़ा तो आउट राइटली ही बिल्कुल खुल के ही एक तरह से इजहार कर देते हैं कि उनके लिए कोई मुश्किल है जी ट्रांसजेंडर को छेड़ना या उसका बॉडीली इलाज करना। तो ये एक्सेस टू सर्विस है जो हर इंसान का हक होता है। इसी तरह एक गरीब बुरी हालत में है और उसके दांत बहुत ही गले सड़े हैं और एक बहुत अमीर पेशेंट है जिससे आपने बड़े पैसे लेने हैं क्योंकि डेंटिस्ट काफ़ी चार्ज करते हैं, तो अब दोनों तरह की पॉपुलेशन डिफरेंट हो गई ना। तो बहुत सी जगहों पे जहाँ फ्री हेल्थ केयर है भी, वहाँ पे जो एक्सपेंसिव प्रोसीजर्स हैं वो नहीं प्रोवाइडेड होते। मसलन सर्जरी है, रिप्लेसमेंट ऑर्गन है और डेंटल, ख़ास तौर पे डेंटल जो है इट्स एन एक्सपेंसिव प्रोसीजर और वो अक्सर हेल्थ केयर में या तो कवर्ड नहीं होता और या होता है तो बहुत मिनिमम लेवल के ऊपर होता है। और उसके लिए इसका मतलब है कि एक ख़ास क्लास तो उसे अफोर्ड कर सकती है, लेकिन उससे नीचे लोग जो हैं वो डेंटिस्ट अफोर्ड नहीं कर सकते। और उसकी क्योंकि पहले ही हेल्थ की अवेयरनेस या maintenance of their dental health is not good, तो that means कि मज़ीद उनकी हेल्थ के ऊपर बुरा इम्पैक्ट पड़ता है। तो अगर हेल्थ पॉलिसी ये हो कि ये ये चीज़ प्रोवाइड होनी है और हर एक को होनी है, स्कूल में हेल्थ चेक होने हैं, दैट्स अ पॉलिसी नो। अब पॉलिसी जब इम्प्लीमेंट होती है तो वो एक कल्चर बन जाता है कि बच्चे की हेल्थ का रेगुलर चेक ज़रूरी है, बूढ़े की हेल्थ का रेगुलर चेक ज़रूरी है, कुछ इंडिकेटर्स हैं जिन्हें देखते रहना चाहिए ताकि आप वक्त से उस चीज़ को रिपेयर कर सकें, बजाय इसके कि वो रिपेयर से आगे चली जाए और रिप्लेसमेंट में चली जाए या मेंटेनेंस के लेवल पे आप उसे ना रख पाएँ।
फिर health beliefs and treatment seeking, इसमें भी कल्चर का इन्फ्लुएंस होता है। मसलन ये तो बीमारी है ही नहीं जी, मेंटल हेल्थ की अक्सर चीज़ों के बारे में ये कहा जाता है। मैंने एक लीव एप्लीकेशन जो है अप्रूव की अपनी एक जूनियर कोलीग की as you know senior dean that she is allowed to have a week rest, लेकिन उसकी जो मेरी उसकी जो प्रिस्क्रिप्शन है वो ना ऑर्थोपेडिक की है, ना गायनाकोलॉजिस्ट की है, ना सर्जन की है, ना ऑन्कोलॉजिस्ट की है, यानी उसे कोई डेंगू, कोविड, कोई फिज़िकल कंडीशन नहीं है, उसको एक मेंटल हेल्थ कंडीशन है। अब अभी तक उसका नुस्खा जो है हमने एचआर में मेडिकल लीव के अप्रूवल के लिए नहीं पेश किया, because I know she will be judged कि ये तो खुद पढ़ी लिखी हैं तो इनको कैसे जी ये डिप्रेशन होगी, इनको क्यों दवाई की ज़रूरत पड़ गई। So there are health beliefs which are very problematic in every society. इसी तरह बहुत सी जगहों पे वो समझते हैं कि फ़लाँ चीज़ तो कोई बीमारी नहीं है, बस खाओ पियो दौड़ो भागो ठीक हो जाओगे। तो मेंटल हेल्थ तो उसमें एक एस्पेक्ट है, और भी कई चीज़ें होती हैं जिन्हें हम हेल्थ के पर्सपेक्टिव से नहीं देख रहे होते। एक एडिक्शन भी उनमें से एक चीज़ है, उसके बारे में जनरली सोसाइटी का इंप्रेशन ये है कि वो एक अखलाकी बीमारी है। वो अखलाकी कंडीशन नहीं है, वो एक बीमारी है और वो उतना ही मजबूर है जितना कि डायबिटिक मजबूर है और नशे का मरीज़ जितना मजबूर है वो उसी तरह है जिस तरह आपको शुगर का पेशेंट मजबूर है कि उसकी शुगर गिरे ही गिरेगी, वो तड़पेगा, उसको तकलीफ़ होगी, वो बेहोश हो सकता है। नशे का मरीज़ भी उतना ही मजबूर है, इलाज फ़र्क है, बल्कि इसका इलाज बहुत मुश्किल है। अच्छा, तो ट्रीटमेंट सीकिंग यानी अगर आप बीमारी को बीमारी मानते ही नहीं हैं या उसको डिनाई कर रहे हैं और आप क्या किस किस्म की ट्रीटमेंट, अब मैं फिर मेंटल हेल्थ की बात करती हूँ, इसमें अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट जो है वो नहीं सीख की जाती। किसके पास जाना चाहिए? आप गोलियों वाले डॉक्टर यानी साइकेट्रिस्ट के पास चले जाते हैं, हो सकता है आपको काउंसलिंग की ज़रूरत हो, हो सकता है कि आप मान ही ना रहो, आप कहें कि मेरे तो अम्मी से बात कर ली है, मैंने तो बड़ी बहन से कर ली है, मैं तो ठीक हो जाऊंगा, हो जाऊंगी, मेरा तो कोई नफ्सियाती मसला नहीं है। मसला नफ्सियाती होता है और आप घर से काम चला रहे होते हैं, उस वक्त आपको साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत हो सकती है, आपको काउंसलर की ज़रूरत हो सकती है और ये डिसाइड करना कि आपने ट्रीटमेंट सीख करनी है। और भी कई चीज़ें होती हैं जिनके लिए लोग टाइम पे ट्रीटमेंट नहीं हासिल करते या कम अज़ कम जाते नहीं हैं ये देखने के लिए कि हमारे हेल्थ में क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो कल्चर और मेंटल हेल्थ में ये वाले जो एस्पेक्ट्स हैं इनको देखा जाता है। अब सिम्टम किस तरह लोग शो करते हैं, अपने सिम्टम्स के बारे में बात कैसे करते हैं, वो साइकोलॉजिकल जो चैलेंजेस है उससे कोप कैसे करते हैं और ट्रीटमेंट लेने की जो उनके अंदर आमादगी है या विलिंगनेस है, वो ये चारों चीज़ों को कल्चर जो है वो असरअंदाज होता है।
तो मेंटल हेल्थ के अंदर अंडरस्टैंड करना कल्चर का रोल बहुत ज़्यादा अहम है ताकि आप बेहतर डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट जो है वो कर सकें। ओवरऑल जो पॉपुलेशन की स्टडी है, सिम्टोमोलॉजी की है, क्लिनिकल है और जो दूसरी स्टडीज़ हैं वो ये बताती हैं कि मॉडरेट लेकिन कल्चरल फैक्टर्स का इम्पैक्ट ज़रूर है मेंटल हेल्थ के ऊपर। सो, अगर हमारा इवैल्यूएशन और डायग्नोसिस अप्रोप्रिएट हो और एक्यूरेट हो साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स का, तो कल्चर के हिसाब से हम उसको देखें कि इस कल्चर में इस बीमारी को क्या समझा जा रहा है और फिर उसके हिसाब से उसके लिए ट्रीटमेंट जो है वो सीक की जाए, चाहे ट्रीटमेंट जो वेस्टर्न है उसे चेंज करना पड़े अपने हिसाब से, उसके अंदर कोई नए तरीके से उसे करना पड़े, लेकिन उसको कल्चर के फ्रेमवर्क में देखना ज़रूरी है। अब क्योंकि काउंसलिंग और क्लिनिकल साइकोलॉजी हालांकि काफ़ी एडवांस हो चुकी है, हम अभी भी काफ़ी लिमिटेड हैं अपनी अंडरस्टैंडिंग में कि कल्चर किस तरह मेंटल हेल्थ को इन्फ्लुएंस करता है। इसमें मैं एक मिसाल दूं कि हमारे जो बच्चे या स्टूडेंट्स, हमारे जो यंग लोग ट्रेन हो रहे हैं मेंटल हेल्थ और क्लिनिकल में, वो कल्चर के इन्फ्लुएंस को बहुत कम समझते हैं। वो हर थेरेपी को यहाँ पे वैसे ही नाफिज करना चाहते हैं, हर डायग्नोसिस को उसी पैमाने पे देखना चाहते हैं जो वेस्ट से हमें डायग्नोस्टिक मैनुअल या हमें थेरेपी के मॉडल मिले हुए हैं। So there is very less that we have about cultural understanding of cultural influence in mental health. तो इंडिजिनस पीपल के जो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं उसके बारे में बहुत स्टडीज़ हुई हैं और ये प्रूव हो चुका है कि उनके जो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं वो इसलिए हैं कि उनको यूरोपियंस ने कॉलोनाइज़ किया था, उनके कब्ज़ा किया था, उनके ऊपर हाकिम बन गए थे और उनको ज़बरदस्ती गोरों में मिलाने की या दीन बदलने की या तरीके बदलने की कोशिश की गई थी। उनके इंडिजिनस कल्चर तबाह कर दिया गया था और उनकी फैमिली और उनके रिश्ते जो हैं उनको बखेर दिया गया था, क्योंकि मेंटल हेल्थ का जो कॉन्सेप्ट है इंडिजिनस, उसमें कुछ कल्चर्स में किनशिप या रिश्तेदारी बहुत अहम होती है। फिर उनका इंटरजनरेशनल ट्रॉमा है, यानी एक के बाद नस्ल दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी इस ट्रॉमे को लेके चल रही है और आगे पहुंच रहा है वो। उनकी ज़मीनें उनसे छीन ली गई थी और उनकी जो सोशियो पॉलिटिकल जबर उन पे किया गया, जो ऑपरेशन उन पे की गई, उस सब की वजह से उनके मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स का बड़ा रोल है उसका। और ये स्टडीज़ जो हैं उन कंट्रीज़ में हुई हुई हैं जहाँ पे इंडिजिनस पॉपुलेशन है, लेकिन इसको हम अपने रीजन में कश्मीर पे भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत डिकेड्स गुजर गई हैं कि उनके ऊपर मुसलसल ऑपरेशन है, तो उनमें जो खौफ की ट्रॉमा है, और उनके अंदर जो ऑल मेंटल हेल्थ की कंडीशंस हैं वो इस जबर की वजह से, उसके साथ ज़िंदा रहने की वजह से भी हो सकते हैं। जैसे फ़लस्तीनी बच्चे जो कैंपों में पले, लेबनान के जो मुहाजिर थे, जो अफ़गानी बच्चे कैंपों में पले, उनके अंदर मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स जो हैं उनके मुहाजिर होने की वजह से, उनकी ज़िंदगी डिस्टर्ब होने की वजह से, उनका अपना मुल्क छोड़ने की वजह से, उनकी उस मजबूर हालात में पनाह गुज़ीनों की तरह रहने की वजह से पूरी एक जनरेशन जो जवान हुई है वो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स के साथ जवान हुई है। So this is the situation for the regions that I am talking about, Afghan Muhajir camp, Palestine Muhajir camp और कश्मीर की सूरत हाल। लेकिन जो स्टडी वेस्टर्न साइकोलॉजी करेगी वो इनको नहीं छेड़ेगी, उसको कोई गरज नहीं कश्मीर से या अफ़गान मुहाजिर से या पैलेस्टाइन से। वो ये कहेंगे कि जी जो कॉलोनाइज हुई थी इंडिजिनस, क्योंकि उनके अपने मुल्क में उन्होंने खुद उन लोगों पे जुल्म किया था। तो अब ये भी थोड़ी सी एविडेंस है कि कुछ ख़ास डिसऑर्डर्स साइकेट्रिक एसोसिएशन ने किए हैं जो कि कुछ ख़ास कल्चर्स में पाए जाते हैं। ईटिंग डिसऑर्डर है, मूड डिसऑर्डर है, एंग्जाइटी डिसऑर्डर है, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर है एंड साइकोटिक डिसऑर्डर्स है। ये कल्चर वाइज किसी कल्चर में कुछ ज़्यादा है और किसी में कुछ और ज़्यादा है और किसी में कोई चीज़ बहुत कम है। 2003 की बात है, मैंने अपनी पीएचडी सुपरवाइज़र को कहा कि मार्टिन, ये जो ईटिंग डिसऑर्डर है ये इंग्लैंड में बहुत है, इस पर बड़े लोग स्टडी कर रहे हैं, मुझे पाकिस्तान में ईटिंग डिसऑर्डर नज़र नहीं आया। उसने कहा कि 25 साल पहले हमारे मुल्क में भी नहीं होता था, so maybe it will arrive in your country too. तो मैंने आगे से कहा खुदा ना खास्ता, I do find few cases but very few, जबकि वेस्ट में ये बहुत ज़्यादा कॉमन है। इसी तरह खौफ जो है वो वेस्ट में ज़्यादा है, फोबिया, इस चीज़ का फोबिया, उस चीज़ का फोबिया। हमारे यहाँ वहम ज़्यादा है, which is the obsession with cleanliness, जिसे ओसीडी कहते हैं। तो ये कल्चर वाइज वेरी करता है। ये बात मैंने डॉक्टर अजमल से भी सुनी। डॉक्टर मोहम्मद अजमल बहुत बड़े माहिर नफ्सियात थे, मुस्लिम साइकोथेरेपी के माहिर थे, उस पर किताब भी लिखी। वो कहते थे कि जब मैं अमेरिका में ट्रीट करता हूँ लोगों को तो वहाँ फोबिया नज़र आता है ज़्यादा, और पाकिस्तान में जो है वो ओसीडी या वहम की बीमारी और एक और चीज़ जिसे कन्वर्जन डिसऑर्डर कहते हैं, जिसमें किसी नफ्सियाती प्रेशर की वजह से बज़ाहिर आपको कोई जिस्मानी चीज़ हो जाती है, दौरा पड़ गया, बिल्कुल कांपने लग गए, बेहोशी हो गई, कुछ टेढ़ा हो गया, कोई जिन आ गया, कोई हाथ पाँव अकड़ गए। तो वो कहते हैं कि ये यहाँ के कल्चर में है और वहाँ पे फोबिया या खौफ ज़्यादा है, वो हर चीज़ से डरते हैं। तो जब हम इस कॉन्टेक्स्ट में मेंटल हेल्थ को देखें तो जो हम मेजर्स यूज़ कर रहे हैं उनकी रिलायबिलिटी, वैलिडिटी को भी देखना होता है। फिर हमने असेसमेंट और डायग्नोसिस किस तरह करना है, और कल्चरल वेरिएशंस जब इतनी हैं तो ट्रीटमेंट में भी वेरिएशन होगी। तो इन सब चीज़ों को देख के एक बात जो कि और भी देखनी होती कि रिलीजन और आपके एरिया में जो स्ट्रेस है आपके सोसाइटी में, वो भी किस तरह वेरी कर रहा है, ताकि आप वहाँ की मेंटल हेल्थ की जो सर्विसेज हैं उन्हें समझ सकें और उसके हिसाब से डिज़ाइन कर सकें।
तो कल्चरली सेंसिटिव या कल्चरली अप्रोप्रिएट साइकोथेरेपी का जो कॉन्सेप्ट है वो अब बहुत ज़्यादा उस पर गौर किया जा रहा है। और इनफैक्ट येल यूनिवर्सिटी से एक साइकेट्रिस्ट आए हुए थे, न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर अल-तालिब, वो उन्होंने यहाँ पे एक लेक्चर भी दिया हमारे यहाँ फातिमा मेमोरियल में, एंड ही सेड कि culturally sensitive counselling is very important, and he explained how knowing a language and not knowing a language creates a barrier between the mental health professional and the client. So he said कि मेरे कल्चर का कोई आ जाता है बिकॉज वो ओरिजिनली इराक के हैं और मैं अमेरिका में उसको ट्रीट कर रहा होता हूँ, तो मुझे ज़्यादा समझ आती है कि इसका प्रॉब्लम क्या है। लेकिन अगर वो किसी और कल्चर का होगा तो हमें कल्चरली सेंसिटिव काउंसलिंग को तैयार करना है अपने आप को, और इसमें पाकिस्तान बहुत पीछे है क्योंकि हमारे जो यहाँ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट ट्रेन हो रहे हैं वो समझते हैं कि उन्होंने जो रट्टा लगा लिया है वो बहुत परफेक्ट है और वो उसी छापा मार के उसी के हिसाब से कर रहे होते हैं। मुझे एक केस याद आ गया कि एक बच्ची को डरावने ख्वाब आते थे कि कोई दरवाज़े की तरफ वो गई है और किसी ने वो दरवाज़ा बंद कर दिया है और वो काला है दरवाज़ा और उस पर काला हाथ है। अच्छा, उसको आगे पीछे वो चल रहे थे ख्वाब, तो उसके वालिद बहुत पढ़े लिखे आदमी थे और दीनदार आदमी थे, तो वो बच्ची को मेरे पास लाए और उन्होंने कहा कि इसके इस ख्वाब के लिए इसको मैं साइकोलॉजिस्ट के पास जो यूनिवर्सिटी में है पहले लेके गया था, और उन्होंने कहा कि जी आपका ख़ानदान बहुत रिलीजियस है, आपके यहाँ पर्दा बहुत है, बच्ची का जहन घुट के रह गया है, इसलिए उसको डरावने ख्वाब आ रहे हैं। उन खातून को जिन्होंने ये आ, नुस्खा या डायग्नोसिस किया वो मुकम्मल तौर पे वेस्टर्न पर्सपेक्टिव में देख रही थी, बच्ची का ऐसा कोई इशू नहीं था। डरावने ख्वाब कई वजह से आ जाती हैं, बॉडी की प्रॉब्लम से भी आ जाती हैं, जहन के प्रॉब्लम से भी आ जाते हैं, और उसको समझने के लिए आपको कल्चरली सेंसिटिव सेंसिटिव साइकोलॉजिस्ट चाहिए। So I am often very disappointed with the young clinical psychologist when they interpret something without giving reference to the culture.